है गाइज वेलकुम टू माई चैनल दूसे शुक्ला और लावराध्या में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हाजिरू मैं एक और वीडियो लेके आपके साथ तो आज के वीडियो में मैं शेयर करूंगी अबाउट इस पर्टिकुलर प्रोड़क्ट इसका रिव्यू म यह मैंने आपको सही से बता पाऊंगी कि यह कैसा वर्ट करता है और यह बताना सबसे ज्यादा सही होगा कि यह पर्टिकुलर प्रोड़क्ट मेरे लिए कितने अच्छे से काम किया है या कितने बुरे से काम किया है तो उसके लिए प्लीज देखते रहे है मेरा वीडियो अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो हाई दिस इस शुकला मैं में मेंली होम स्कूलिंग प्रेगनेंसी पेरेंटिंग और प्रोड़क्ट रिव्यू इस टाइप का वीडियो बनाती हो अगर आप इन सब में इंट तो प्लीज दू सब्सक्राइब मैं चैनल एंड उसके पास एक बेल बटन मिलेगा उसको भी हिट कर लेना ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे है तो लेट्स गेस्टार्ट इसके बात करेंगे इसके पैकेजिंग के बारें में इसके प्रोड़क्ट केणर सबस्क्राइब wages, जह Quy Same Body Time, में भी बात करोंगा एक यह इसके बात कीप मारी है में और अभी पर कर वाइब के बात करेंगे तो अभी जब मैंने यह पुछस किया इसके प्लाइजेंग की ह बात करें तो इट व कम उप इसके थी के मैं के बात करें तो जिसको आप ऐसे ओपेंड करोगे, so it is quite beautiful for me, क्योंकि मुझे वह वाले packets पसंद नहीं, जो यहां से काटो, और फिर निकालो तो वह वेस्ट हो जाते हैं, या फिर कुछ टाइप, कुछ packets ऐसे होते हैं, जो जिनमें यह box टाइप का नहीं होता, जस्ट यह एक ऐसा sheet दिया होता ह है, जो कि कुछ टाइम बाद इसी के वाइप के जो वर्टर कंटेंट है, उसी से यह खडाब हो जाता है, and all your tissues are become like dry tissues, they are not becoming the wet wipes, so I like this kind of packaging the most, यह कंटेंट करता है 72 sheets, जैसे कि आप यहां पे देख रहे हो, 72 pieces of wet wipes are here, and it cost 149 rupees, लेकिन अगर आप इसको online purchase करोगे, so यह आपको कम भी मिल जाएगा, मैं इसका link आपको description box में दे दूंगे, in case you are interested to buy this product, now इसका जो life have, वो काफी long मिल जाता है आपको, इसको आप, इसमें आपको 2 साल तक यूज कर सकते, उसका longevity 2 साल तक रहता है, now यहाँ पे जैसे packaging के उपर ही आपको यह दिखेगा, this is antibacterial ingredients, इसमें है, it is dermatologically tested, इसमें aloe vera के extracts है, and this is also paraben free, जो चार चीजे, I think almost every mom wants in a wet wipes, it has all of this in it, now अगर आते हैं में मुद्दे पे, तो टीशू की बात करें, तो this is, it looks like this one, यह ऐसे ही निकलता है, कुछ-कुछ wipes, जो मैंने पहले भी एक wipes का video बनाया हुआ था, वो baby hug का था, उसमें भी और इसमें भी एक common चीज factor है, जो मुझे बहुत पसंद है, वो यह है, कि इसको निकालोना तो एक ही easily आता है, ऐसा नहीं है कि अंदर इसका जो system है, जिस तरह से इसको रखा हुआ है, वो गंदा टाइप नहीं है, कि आप एक निकालने की कोशिश करें हो, एक सार दो तीन आ रहे हैं, वो इस वाले में नह ही है, so I'm quite happy with that, now tissue is quite long, जैसे आप देख रहे हो, तो newborn के लिए तो एक ही में कम चल जाएगा, लेकिन अगर toddlers है, infants है, तो थोड़ा आपको दो भी लग सकते हैं, उनकी full body को clean करने के लिए, now यह इसको आप जब निकालोगे, it quite feel dry, लेकिन इसमें बहुत water content है, like मैं यहाँ प देख रहे हो कि इसमें watery feelings आ भी रहा है, तो fully यह आपका use हो जाएगा, and इसमें water content जो है, वो काफी अच्छा है, like आपने डुगू को देखा, डुगू के लिए मुझे only two ही, दो लगते हैं, उसके full body को साफ करने के लिए, so yeah, it is quite good for me to use, and इसमें जो water content है, वो बहुत अच् good, so मुझे ज्यादा odd smell पसंद भी नहीं है, wipe smell लेकिन इसका smell जो है, वो बहुत अच्छा है, so yeah, this is it, मुझे लगता है, it is a quite good purchase for me, and अगर आप भी इसको buy करते हैं, तो please comment section में जरूर बताये कि आपको कैसा लगा, मेरे लिए, it's a quite big thumbs up for me, मैं इसको जरूर next buy करने वाली हू जब तक मुझे कोई और product का review न करना हो, तब तक तो मैं इसको buy जरूर करूंगी, क्योंके it is quite good, and handy भी है, कहीं भी लेके चाह सकते हूं, it's work like magic, it's very good, so yeah, that's all for today's video, guys, video पसंद आए, तो like और share जरूर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत बुलिएगा, उस को भी हिट कर लेना, मैं मिलती हूं, next video में तब तक के लिए, be happy, kiss smiling, bye guys,